अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को टेंथ क्लास के उर्दू के दरख्शा के किताब से चैप्टर नंबर 25 पढ़ाने जा रही हूँ, जिसका नाम है gulzaare nasim. और ये जो चैप्टर है ये एक masnavi है। और masnavi किसे कहते हैं, I have already told you in my previous video. मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुकी हूँ इसके पहले वाले वीडियो में कि masnavi किसे कहते हैं, क्या है masnavi, फुल डिटेल्स मतलब पूरा एक्सप्लेन की हूँ masnavi के बारे में इसके पहले वाले वीडियो में। तो अगर आप लोग सच में जानना चाहते हैं, if you really want to know what is masnavi, masnavi किसे कहते हैं, तो आप इसके पहले वाला वीडियो देख सकते हैं। तो इस चैप्टर में हम लोग masnavi के बारे में डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि ऑलरेडी हम लोग masnavi समझ चुके हैं, इसके पहले वाले वीडियो में बता चुकी हूँ। डायरेक्ट हम लोग चैप्टर की तरफ चलेंगे। तो देखिए, ये जो gulzaare nasim नाम का चैप्टर है ये थोड़ा फिल्मी टाइप का है, फिल्मी स्टाइल का। फिल्म में जिस तरह परिया, जादू, छू मंतर वगैरह दिखाता है, चुड़ैल वगैरह के बारे में थोड़ा फिल्म में बनाकर, वैसे रियल ज़िंदगी में तो होता नहीं है, परी लोग थोड़ा ना होती है या फिर जादू मंत्र थोड़ा ना होता है रियल ज़िंदगी में, जिस तरह फिल्म में बनाकर दिखाया जाता है, इन the same way उसी तरह का ये चैप्टर है। इसमें भी आप परी के बारे में जानेंगे, परी की कहानी है ये। तो हम लोग इस चैप्टर को समझेंगे, अभी मैं आप लोग को समझाऊंगी, लेकिन उससे पहले इस gulzaare nasim नाम के चैप्टर के लेखक के बारे में जान लीजिए, उनका नाम जानिए और उनके बारे में कुछ डिटेल्स जान लीजिए, क्योंकि आप लोग जानते हैं एग्जाम में क्वेश्चन पूछ देता है और इसीलिए इनके बारे में जानना ज़रूरी भी है। तो देखिए, gulzaare nasim नाम के इस चैप्टर के जो लेखक है यानी कि मुसन्निफ़, वो है daya Shankar nasim. क्या नाम है? daya Shankar nasim, ठीक। तो इनका असल नाम यानी कि रियल नेम दयाशंकर कोल था, ठीक है, लेकिन ये मशहूर हुए किससे? daya Shankar nasim के नाम से, ठीक। इनके वालिद का नाम था गंगा प्रसाद कोल, जो कि एक कश्मीरी पंडित थे। इनके पिताजी गंगा प्रसाद कोल जो है वो एक कश्मीरी पंडित थे। और daya Shankar nasim की पैदाइश की बात कर लें तो 1811 ईस्वी में लखनऊ में इनकी पैदाइश हुई थी। इब्तदाई तालीम उर्दू और फ़ारसी में हुई, यानी कि daya Shankar nasim का जो शुरुआती शिक्षा था, शुरुआती एजुकेशन आप बोल सकते हैं, वो उर्दू और फ़ारसी में हुई थी, ठीक है। उर्दू और फ़ारसी में वो तालीम हासिल किए थे, एजुकेशन हासिल किए थे, ठीक है। और इब्तदा में यानी कि शुरुआत में शेर व शायरी से लगाव था। daya Shankar nasim को शुरुआत से ही ना शेर व शायरी से लगाव था और इसीलिए इन्होंने शेर व शायरी की तरफ ही कदम आगे बढ़ाया और एक तरह से शेर व शायरी में वो masnavi लिखना शुरू कर दिए और बहुत ज़्यादा मशहूर भी हो गए masnavi लिखने से। तो देखिए, आतिश लखनवी के शागिर्द थे daya Shankar nasim जो है ना, वो आतिश लखनवी के शागिर्द, शागिर्द मतलब समझते हैं ना, स्टूडेंट, शागिर्द मतलब स्टूडेंट। तो daya Shankar nasim किस किसके स्टूडेंट थे? तो आतिश लखनवी के। आतिश लखनवी जो है ना वो daya Shankar nasim के टीचर थे। याद रखिएगा, एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकता है कि बताइए daya Shankar nasim किसके शागिर्द थे, किसके स्टूडेंट थे? तो किसके स्टूडेंट थे? तो आतिश लखनवी के। ठीक है, आगे बढ़िए। daya Shankar nasim को सबसे ज़्यादा शोहरत मिली gulzaare nasim नाम का ये masnavi लिखने से। ठीक है, ये जो gulzaare nasim नाम का ये पूरा masnavi है। ठीक है, तो ये masnavi लिखने की वजह से ना daya Shankar nasim को बहुत ज़्यादा शोहरत मिली, बहुत ज़्यादा मशहूर हुए। ठीक है, बहुत ज़्यादा फेमस हो गए। यहाँ पर एक चीज़ ध्यान दीजिए कि ये जो gulzaare nasim नाम का masnavi है, ये तो पूरा एक masnavi है। ठीक है, जिसमें से आप लोगों को एक छोटा सा टुकड़ा इस चैप्टर में पढ़ना है। gulzaare nasim नाम का ये जो masnavi है, ये पूरा एक बहुत ही लंबा masnavi है, तो आप लोगों को पूरा का पूरा masnavi इस चैप्टर में नहीं पढ़ना है, उस masnavi का एक छोटा सा टुकड़ा पढ़ना है। gulzaare nasim का ये जो masnavi उसका छोटा सा टुकड़ा अंश पढ़ लेना है। तो चलिए फटाफट मैं आप लोगों को इस गुलजा-, gulzaare nasim का जो पार्ट, जो टुकड़ा आप लोगों को पढ़ना है, उसका मैं पूरा कहानी बता देती हूँ कि आखिर इस आप लोग के चैप्टर में इस gulzaare nasim का कौन सा पार्ट बताया गया है, कौन सा कहानी आप लोग को बताया गया है। तो देखिए, कहानी है बकावली नाम की एक परी रहती है। परी मतलब समझते हैं ना, जो उड़ती है, जिनके पास जादुई, आ, ताकत आप बोल सकते हैं, जादुई शक्ति होती है। ठीक है, जो, आ, जादू से कुछ भी कर सकती है, अपना रूप चेंज कर सकती है, किसी का रूप धारण कर सकती है, मतलब वो अपनी जादुई शक्ति से कुछ भी कर सकती है। ठीक है, कोई भी जादू कर सकती है, उसी को कहते हैं हम लोग परी, जिसके पास पंख हो और वो उड़ सके, उसी को तो कहते हैं परी। और ऐसे रियल ज़िंदगी में तो बिल्कुल भी नहीं होता है। क्या आप लोग कभी रियल ज़िंदगी में परी को देखे हैं जिसके पास जादुई शक्ति हो, अपना रूप बदल सकती हो, किसी का रूप धारण कर सकती हो, जो उड़ सकती हो? ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। ये सिर्फ परियां जो है ना, फिल्म में आप देख पाएंगे, कहानियों में पढ़ पाएंगे या फिर सीरियल, सीरियल्स में देख पाएंगे। रियल में तो परियां होती ही नहीं है, सिर्फ बनावटी होती है। फिल्म में, अ, मतलब एक तरह से परी को बना दिया जाता है, फिर, अ, सीरियल्स में भी बना कर दिखाया जाता है कि हाँ ये परी है। ठीक है, नहीं तो कहानी तो खुद झूठी कहानी, बनावटी कहानी होता है, तो कहानी में आप लोग पढ़ सकते हैं। लेकिन बनाता बहुत अच्छा है लोग परी को। फिल्म या सीरियल में आप लोग देखे होंगे, परी का जो ड्रेस होता है बहुत ही खूबसूरत होता है। उसके बाद से परी भी खूबसूरत होती है और उसका पीछे पंख होता है जिससे वो उड़ती है, और ताज पहनी रहती है, हाथ में वो जो जादुई छड़ी होता है वो ली रहती है जिससे वो जादू करती है, तो बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगती है परी। ठीक है, तो उसी तरह का ये जो बकावली नाम की परी रहती है, इसके पास भी ढेर सारा जादू रहता है, इसके पास भी जादुई छड़ी रहते हैं और ये किसी का भी रूप धारण कर सकती है, इसके पास ढेर सारी जादुई शक्तियाँ रहती है। लेकिन ये जो बकावली नाम की परी रहती है, ये अपने महबूब यानी कि अपने जीवन साथी जिनका नाम रहता है ताजुल मुल्क, बकावली अपने महबूब ताजुल मुल्क की तलाश करती है, चारों तरफ आकाश पाताल एक कर देती है। ठीक है, उसके बाद से दुनिया का चप्पा चप्पा छान मारती है, जंगलों का कोना कोना छान मारती है, लेकिन बेचारी ये जो बकावली नाम की परी रहती है, इसका महबूब कहीं नहीं मिलता है। तो इस परी को, ये जो बकावली नाम की परी रहती है, इसको कहीं से मालूम चलता है, इसको कोई बताता है कि एक बादशाह हैं जिनका नाम है ज़ैनुल मुलूक।
क्या नाम है बादशाह का? ज़ैनुल मुलूक। तो इनकी मुमलकत में जाओ, यानी कि जहाँ के ये बादशाह है, जिस मुल्क के ये बादशाह हैं, उस मुल्क में तुम जाओ, तुम्हारा महबूब ताजुल मुल्क उसी मतलब मुल्क में मिलेगा, ठीक है। तो ये बकावली जो है वो ज़ैनुल मुलूक की मुल्क में जाती है, जिस मुल्क में ये बादशाह रहते हैं उसी मुल्क में जाती है अब बकावली अपने महबूब को ढूंढने के लिए। जब उस मुल्क में जाती है ना ये परी, तो वहाँ का माहौल देखकर बहुत ज़्यादा खुश होती है, क्योंकि उस मुल्क में लोगों के बीच जो अपनापन था उसको देखती है, चारों तरफ खुशियाँ ही खुशियाँ, लोगों के हंसी के चहचहे थे, गुलशन एक लग रहा था कि एक तरह से गुलशन छाई हुई है, लोगों के बीच अपनापन, हंसी खुशी, ये सारा चीज़ देखकर जो है ना ये जो परी है इसका सारा टेंशन ही ख़त्म हो जाता है, ये चिंता मुक्त हो जाती है और बहुत ज़्यादा उस मुल्क के माहौल को देखकर और उस नज़ारे को देखकर बहुत ज़्यादा खुश होती है। अब वो क्या करती है, ये परी अपना छड़ी निकालती है और जादुई शक्ति का यूज़ करती है और अपना भेष बदल देती है, यानी कि अपना रूप बदल लेती है और एक लड़के का रूप ले लेती है। ये जो परी है एक लड़के का रूप ले लेती है। अब लड़का बनकर उस मुल्क में वो घूमने लगती है और उसी वक्त उस मुल्क के जो बादशाह रहते हैं यानी कि ज़ैनुल मुल्क, उनकी सवारी आती है। भाई कोई भी बादशाह अपने मुल्क में घूम सकता है क्योंकि उसका वो मुल्क रहता है जिस पर वो राज करता है, ठीक है। तो बादशाह रहते हैं उस मुल्क के ज़ैनुल मुल्क, उनकी सवारी आती है और ज़ैनुल मुल्क की अचानक नज़र उसी बकावली नाम की परी पर पड़ जाती है, ठीक है, जो कि वो लड़के के भेष में, लड़के का रूप लेकर घूम रही होती है वो परी, ठीक है, उसी पर पड़ जाती है। अब ये जो ज़ैनुल मुल्क बादशाह रहते हैं उस लड़के के पास जाते हैं, it means वो परी के पास जाते हैं जो कि लड़के का भेष ली हुई रहती है, लड़के का रूप ली रहती है, उसी के पास जाते हैं ज़ैनुल मुल्क। ज़ैनुल मुल्क को वो लड़का ही ना दिखाई देगी, जो परी है वो लड़का दिखाई देगी क्योंकि वो लड़का का रूप ले ली है, भले ही वो है परी, एक लड़की है, लेकिन लड़का का तो रूप ले ली है ना, तो लड़का ही ना दिखाई देगी। तो ज़ैनुल मुल्क जाते हैं उस लड़के के पास, it means वो परी के पास, और जाकर पूछते हैं कि आखिर तुम्हारा नाम क्या है, तुम्हारा वतन किधर है, तुम आए कहाँ से हो, तुम्हारा चमन किधर है, ठीक है। तो वो जो बकावली नाम की परी रहती है वो बोलती है कि मेरा नाम फ़र्रुख है। वो लड़की के भेष में रहती है तो भाई लड़की का ही नाम बताएगी ना, तो बोलती है कि मेरा नाम फ़र्रुख है और मेरे वालिद यानी कि मेरे पिताजी का नाम फ़िरोज़ है, गलत नाम बता देती है, ठीक है। तो फिर बादशाह पूछते हैं तो फिर बताओ तुम कहाँ से आए हो, ठीक है, और तुम्हारा गांव का नाम क्या है, बताओ तुम्हारा वतन कहाँ है। तो वो जो बकावली नाम की परी रहती है जो कि लड़के के भेष में रहती है, वो बोलती है कि अगर मैं कोई फूल होता तो मैं अपने चमन का नाम बताता, मैं तो एक गरीब इंसान हूँ और गरीब इंसान का कोई घर नहीं होता, कोई वतन नहीं होता, मैं एक फ़कीर हूँ और एक फ़कीर का उसके घर बार से क्या काम, छोड़िए गाँव का नाम। ये बात सुनकर बादशाह थोड़ा मोटिवेट होते हैं और कहते हैं ठीक है, तो तुम यहाँ पर आए कैसे। तो वो जो लड़का है यानी कि परी, वो कहता है कि मैं यहाँ पर खुद से नहीं आया हूँ, मेरा किस्मत यहाँ पर लेकर आई है, ठीक है। तो फिर बादशाह पूछते हैं ठीक है, तो अच्छा बात है, तुम्हें मुझसे कुछ मांगना है, मैं इस मुल्क का बादशाह हूँ, तुम मुझसे कुछ भी मांग सकते हो, अगर कुछ मांगना है तो बताओ। तो अब वो जो लड़का रहता है यानी कि परी, वो कहता है कि मैं सब्र रखने वाला इंसान हूँ, मैं अपनी मेहनत से कमाता और खाता हूँ, मैं अपनी मेहनत पर विश्वास करता हूँ, मैं अपने आप पर विश्वास करता हूँ और मैं इतनी जल्दी झल्लाता नहीं हूँ, प्रॉब्लम समस्या को देखकर झल्लाता नहीं हूँ, मैं अपनी समस्या को फेस करता हूँ, ठीक है, मैं सब्र रखने वाला इंसान हूँ, ठीक है। ये बात सुनकर बादशाह उस लड़के यानी कि वो जो परी रहती है उस लड़के के बेस में रहती है, उस लड़के के बातों से बहुत ज़्यादा मोटिवेट होते हैं, ठीक है, फ़िदा हो जाते हैं उसकी बात को सुनकर, के स्वभाव और उच्च विचार को देखकर जो है ना बादशाह खुश होते हैं, मोटिवेट होते हैं और उस लड़के को लेकर अपने दरबार में चले जाते हैं, अपने महल में लेकर चले जाते हैं, जो कि वो लड़का एक परी रहती है, ठीक है। सभी लोगों को देखने से तो वो लड़का लगती है, ठीक है। तो बादशाह क्या करते हैं, अपने महल में ले जाकर उस लड़के को वहाँ के वज़ीर बना देते हैं, यानी कि मंत्री बना देते हैं। अब जो है वो लड़का वहाँ का मंत्री बन जाता है। सभी लोग आकर उसको बधाई देते हैं कि भाई नए मंत्री बन गए हैं, नए मंत्री साहब आए हैं, ठीक है, नए मंत्री साहब बनाए गए, ठीक है। सभी लोग आकर उसको बधाई देते हैं, उससे मुलाकात करते हैं, ठीक है। और इस तरह जो है ना वो बकावली नाम की परी एक लड़का का भेष बनकर उस महल में एक मंत्री बनकर एक तरह से मंत्री का फ़र्ज़ अदा करती है और उसके बाद से रात को वो अपना परी का रूप लेती है और रात भर अपने महबूब को ढूंढने का काम करती है। तो एक तरह से वो लड़का बनकर मंत्री का फ़र्ज़ अदा करती है और लड़की बनकर यानी कि परी बनकर अपने महबूब को भी ढूंढने का काम करती है। तो इस तरह एक तीर से दो निशाना करती है, ठीक है। और इस तरह वो ढूंढती रहती है। आगे की कहानी पता नहीं क्या हुआ, इस चैप्टर में आप लोग को नहीं बताया गया है। आगे की कहानी जानने के लिए आप लोगों को पूरा masnavi पढ़ना पड़ेगा, gulzaare nasim का जो पूरा masnavi है आप लोगों को पढ़ना पड़ेगा। और वैसे भी ट्रेलर, ट्रेलर में सब कुछ थोड़ा ना बता दिया जाता है, ठीक है। तो समझ लीजिए एक ट्रेलर था, टुकड़ा था जो आप लोग समझे, ठीक है। तो लास्ट में यही होता है इस चैप्टर के कि वो परी जो रहती है वो मंत्री बन जाती है, उस महल वज़ीर बन जाती है और वज़ीर का काम करती है, मंत्री का फ़र्ज़ अदा करती है और उसके बाद से अपने महबूब को रात को परी बनकर तलाशती है। तो ये हो गया आप लोगों का पूरा चैप्टर। कोई भी कंफ्यूजन है इस चैप्टर से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और उसके बाद से आप लोग को सबसे ज़्यादा शेयर करना है अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कीजिए। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद आप लोग को बेल आइकन यानी कि घंटी दिखाई देगी, उसको तो प्रेस करना कभी मत भूलिएगा, उसको दबाना मत भूलिएगा। जब आप लोग घंटी को दबाएंगे ना तो ऑल का ऑप्शन आएगा, तो आप लोग को ऑल पर क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा, ठीक। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।